गर्मियों के सीज़न में अक्सर हम कभी-कभी दूध को गर्म करना भूल जाते हैं और फिर दूध फट जाते हैं, तो हमें लगता है कि फटे हुए दूध का क्या करें। तो आज मैं आप लोगों के साथ फटे हुए दूध की सॉफ्ट रसगुल्ले की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। तो चलिए रसगुल्ले की रेसिपी शुरू करते हैं। रसगुल्ले बनाने के लिए पहले हम बनाएंगे चाशनी। तो चाशनी बनाने के लिए मैं एक कप से थोड़ा सा कम चीनी डाली हूँ कढ़ाई में और एक कप पानी। तो पहले हम चाशनी रेडी करेंगे। तो यहाँ पे देखिए मीडियम फ्लेम करके मैं चाशनी बना रही हूँ। उसके बाद फिर जब चीनी हल्का पिघल जाए तो हमें फ्लेम को हाई करके चाशनी रेडी करना है। तो अब आप सब देख सकते हैं चाशनी बनकर तैयार है। तो इसे हमें एक बर्तन में निकाल लेना है। तो पहले हमें गाढ़ा चाशनी बनाना पड़ता है और बाद में फिर पतला चाशनी। तो रसगुल्ले के लिए दो चाशनी बनाना पड़ता है। तो यहाँ पे देखिए गाढ़ा वाला चाशनी बनकर रेडी है। मैं इसे साइड में रख दी हूँ ठंडा होने के लिए। और अब मैं गैस पे चढ़ाई हूँ जो दूध फट गया था ना वो, तो ये आधा लीटर से थोड़ा सा ज़्यादा है। तो दूध में मैं थोड़ा सा विनेगर डाली क्योंकि दूध अच्छे से फटा नहीं था, तो विनेगर इसलिए डाली ताकि ये अच्छे से फट जाए। तो यहाँ पे देखिए इसे हम लगभग पाँच से छः मिनट तक पकाएंगे मीडियम फ्लेम करके। तो ये पानी अलग हो जाएगा और छेना अलग। उसके बाद हम एक बर्तन में छन्नी से छान लेंगे। तो यहाँ पे देखिए छेना इस बर्तन में है और पानी अलग हो गया। और अब हमें क्या करना है, छेना जो बचा हुआ है उसको हम छन्नी में डालकर और अच्छे से छान लेंगे। इसका जो भी एक्स्ट्रा पानी रहे वो निकल जाएगा। ये देखिए इस तरीके से हल्का सा प्रेस करेंगे ना तो इसका जो भी पानी है वो अलग हो जाएगा। इसके बाद हम एक साफ कपड़ा लेंगे और बर्तन पर रखकर और जो भी छेना है हम उसे इसमें डाल देंगे। तो यहाँ पे देखिए इसे इस तरीके से डालना है और जो भी इसका पानी थोड़ा बहुत बचा है ना वो हम इस तरीके से इसे फोल्ड करके प्रेस करेंगे तो इसका एक्स्ट्रा जो भी हल्का पानी है वो निकल जाएगा। इससे ज़्यादा प्रेस नहीं करना है, हल्का प्रेस करके थोड़ा सा पानी को निकालना है, ज़्यादा इसे नहीं दबाना है। और अब हम इसे थोड़े टाइम के लिए इसे छोड़ देंगे। जब ये ठंडा हो जाए तो हम इसे एक थाली में निकाल लेंगे। तो यहाँ पे देखिए इसे मैं एक थाली में निकाल रही हूँ। और अब हमें इस तरीके से इसे फैलाना है और उसके बाद हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। हाथ को अच्छे से प्रेस करते हुए मिक्स करना है। जितना ज़्यादा हम इसे अच्छे से मिलाएंगे उतना ही ज़्यादा रसगुल्ला सॉफ्ट बनेगा। तो मैं इसमें आधा चम्मच मैदा मिलाई हूँ, आधा चम्मच से ज़्यादा नहीं मिलाएं। और उसके बाद हम इसे तब तक मसलना है जब तक कि थाली छोड़ने ना लगे छेना। तो इस तरीके से मसल मसल कर ये देखिए इसका डो बन गया ना। इसके बाद हमें हल्का गीला कपड़ा से इस डो को ढक देना है और अब हम रसगुल्ले बनाएंगे। तो हमें हाथ का अच्छे से यूज़ करना है, प्रेस करते हुए रसगुल्ला बनाना है। तो यहाँ पे मैं छोटे-छोटे साइज़ के रसगुल्ले बना रही हूँ, आप देख सकते हो। आप अपने अकॉर्डिंग रसगुल्ले बनाएं जितने साइज़ चाहिए आपको। तो अच्छे से प्रेस करके हमें रसगुल्ला को सर्कल शेप देना है। कहीं से भी रसगुल्ले में क्रैक नहीं होना चाहिए, नहीं तो ये रस में जाकर फट सकता है। तो यहाँ पे देखिए रसगुल्ले मैं बनाकर रेडी कर दी हूँ, कहीं से भी क्रैक नहीं है। तो इसी तरीके से हम सारे रसगुल्ले बनाएंगे और इस तरीके से ढकते जाएंगे। तो यहाँ पे देखिए मैं सारे रसगुल्ले बना ली हूँ, सात से आठ पीस बनाए, ज़्यादा छेना नहीं निकला था इसके लिए। और अब हमें एक काम करना है, क्या करना है वो मैं आपको बताती हूँ। एक छोटी कटोरी लेना है, इसमें दो चम्मच मैदा डालना है और थोड़ा सा पानी और मैदा का घोल रेडी करना है। इस घोल का मैं बाद में बताऊंगी कि क्या करना है हमें। और अब मैं ना गैस पे चढ़ाई थी पतला वाला रस, तो इसमें हम रसगुल्ले को पकाएंगे। जैसा कि मैं आपको बताई थी कि रसगुल्ले के लिए हमें दो रस बनाना पड़ता है, एक पतला और एक गाढ़ा। तो गाढ़ा वाला पहले बनाते हैं और पतला वाला बाद में। तो पतला वाला में देखिए बुलबुले टाइप से आने लगे ना, तो अब हमें क्या करना है, सारे रसगुल्ले इसमें डालना है और हमें फ्लेम को हाई करके रखना है। जैसा कि मैं आपको बता रही हूँ इस तरीके से हमें रखना है हाई फ्लेम करके। और अब इसे एक बार मिला देंगे रसगुल्ले को, इधर उधर उलट पलट करेंगे। और ये देखिए फूलना रेडी हो गया। और अब जो हमने मैदे का घोल बनाया था ना, सारे रसगुल्ले के ऊपर इस तरीके से डालेंगे। तो ये मैदा का घोल डालने से क्या होगा ना, इसमें झाग आएगा। आप देख सकते हो झाग आ रहा है ना, तो ये झाग आएगा ना तो बहुत ही अच्छे से रसगुल्ला पकेगा। और जब झाग ज़्यादा आने लगे ना तो हमें ढक्कन को इस तरीके से उठा देना है, एक से दो बार इस तरीके से करना है। और फिर हमें क्या करना है ना, ढक्कन को इस तरीके से साइड करके रख देंगे और 20 मिनट तक हमें रसगुल्ले को पकाना है। और अब 20 मिनट हो चुके हैं तो मैं गैस को कर दी हूँ ऑफ और इस वाले रस से बाहर निकाल कर गाढ़े वाले रस में सारे रसगुल्ले को हम डालेंगे। और गाढ़ा वाला जो रस है ना, इसमें हम एक से दो घंटा तक रसगुल्ले को गाढ़े वाले रस में रखकर छोड़ देंगे। उसके बाद आप रसगुल्ले को खा सकते हो। तो इसे मैं एक से दो बार मिला दी और इसे ढककर दो घंटे के बाद निकालेंगे। तो अब आप देख सकते हो लगभग डेढ़ घंटा हुआ है और रसगुल्ले में रस अच्छे से एब्जॉर्ब कर लिया है। तो आप इसे सर्व कर सकते हो। कोई भी गेस्ट आए तो आप बनाकर उन्हें भी दे सकते हो, या फिर अपने बच्चों को दीजिए, या फिर आप खुद खाइए। ये देखिए दिखने में कितना अच्छा लग रहा है ना। तो देखा आप सबने फटे हुए दूध का रसगुल्ला कितना परफेक्ट बना। तो आप भी कभी भी फटे हुए दूध को वेस्ट ना करें, रसगुल्ले बनाएं, ये बहुत ही टेस्टी बनता है और बनाने में भी बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है। मैं आपको इसे तोड़कर भी दिखाती हूँ। ये देखिए ये कितना स्पंजी बना है और सॉफ्ट। ये देखिए मैं आपको प्रेस करके दिखा रही हूँ। ये देखिए ये कितना सॉफ्ट बना है। तो इसे बनाना ना बहुत ही आसान है।
तो उम्मीद करती हूँ कि फटे हुए दूध के रसगुल्ले की रेसिपी आपको पसंद आई हो। तो अगर आपको रसगुल्ले की रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और जो भी मेरे चैनल पे न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन के साथ, ताकि जो भी मैं रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। मिलती हूँ नेक्स्ट रेसिपी के।